सामा जी ग्राजनेतिक और सामा ने समाचारों के लिए देखते रहे एजे टीवी न्यूज लाइव सनमा निये देवेंदर फर्णनेवी जी ने कुछ मुझ पर आरोप लगाये थे और उसका कल ही मैंने खुलासा किया कुछ अधिक जानकारी मैं देना चाहता हूं जो देवेंदर जी ने कहा कि आपके मंत्री रहते हुए सलीम पटेल के बारे में आपको जानकारी थी के नहीं 2005 में मैं मंत्री पत्पे नहीं था एक आरर पार्टिल जी के साथ उनकी वीडियो वायरल हुई थी, ये सवाल आपने खड़ा किया हमने मूनीरा से संपत्ती लेने के बाद सलीम पटेल की वीडियो वायरल हुई थी और सलीम पटेल ने उन सारे अकबार और चैनलों पे जिन लोगों ने दाउद से उसका कनेक्शन वताया था उन पे डिफेमेशन सूट फाइल किया था और पांच महिने पहले मैंने जानकरी ली सनीव पटेल का देहन्त हो गया और सलीम पटेल ये मुनीदा का पौरफ अटवनी था सरदार वली खान के बारे में उन्होंने कहा कि सजायाफ्त सा मुझरिम से आपने कोई लेंदेन किया है 2005 में वो कन्विक्टिड नहीं था जो वाच्मेन वहाँ पे था उनका लड़का था तीन सो मिटर पे साध बारा पे उसने अपना नाम चड़ा लिया था रेक्टिफिकेशन करने के लिए कोई कागज वो हमने उनको पैसा दिया था ये सच्चाई है लिकिन देवेंद्र जी ने हमें जो लड़ाई में लड़ रहा था या लड़ रहा हूँ जो एंसीबी में निर्दोस लोगों को फसाने का हजारो करोड की उगाही करने का कहीं न कहीं देवेंद्र जी उसको डायवड करने का प्रयास कर रहे हैं और सिर्फ डायवड करने का नहीं उस अधिकारी को बचाने का प्रयास हो रहा है क्योंकि देवेंद्र जी के उस अधिकारी के पुराने संबन है 2008 में कोई अधिकारी नौकरी पे आता है और 14 साल से मुंबई शहर छोड़ता नहीं इसके पीछे क्या राज है देवेंद्र जी औरो को कह रहे हैं कि अंडर वर्ड कलेक्शन के लोग हैं ये लिकिन देवेंद्र जी हम आप से पूछना चाहते हैं कि सारे अंडर वर्ड के लोग जो अंडर वर्ड कनेक्टेड लोग हैं जो बड़े बड़े क्रीमिनल है आपने मुख्य मंत्री रहते हुए उन्हें सभी लोगों को जो सरकारी कमिशन है सरकारी बोर्ड है उसका अध्यक्ष्यूं बनाया मुंत्रा यादो नाम का एक वेक्ति जो नाकपुर का खुखायत गुंडा है जिस पर हत्या से लेके सभी तरह के मामले दर्ज हैं जो आपका राजनेतिक सारे भय पैदा करने वाला आपका साथी है उस मुन्ना यादो को आपने कंस्ट्रक्शन वर्कर बोर्ड का अध्यक्ष्ज बनाया था कि नहीं क्या आपकी गंगा में मुन्ना यादो नहा के पवित्र हो गया था आपने हैदर आजम नाम के एक आपके नेता को मौला ना आजाद फाइनांस कार्पोरेशन का अध्यक्ष बनाया था कि नहीं क्या हैदर आजम बंगला देश के लोगों को मुंबई में बसाने का काम नहीं करता है क्या हैदर आजम की दुसरी पत्नी जो बंगला देशी है जिसकी जांच मलाड पुलिस स्टेशन ने सुरू की 24 परगना पुलिस थाने में कागज भेजे गए बंगल पुलिस ने भेजा कि यह जो भी बस सेटिफिक्रिट है जो भी कागजाद है यह फरजी है और मलाड पुलिस स्टेशन जब मुकदमा दर्ज कर रही थी थे मुख्य मंतरी के कारेले से फोन करके आपने वो मामला दबाने का काम किया के नहीं क्या आपके इसारे पे पूरे महरास्ट में उगाही का काम हो रहा था के नहीं मामला मुंबई का हो बिल्डरों के जमीनों का जगड़ा हो मामला थाना में जाके कंप्लेंड करके दर्ज करके वसूली की जाती थी के नहीं जमीन मालकों को पकड़ के लाते थे और सारी जमीने अपने नाम पे लिखा लिए जाती थी ये सच है के नहीं क्या आपके कारेकाल में विदेश से लोगों को फोन आते थे खुखायत गुंडे फोन करते थे और पुलीस वाले मामला सेटल कर देते थे के नहीं लेकिन समसे गंभीर आरोप मैं लगा रहा हूं देमेंद्र जी आप पे कि जब आठ नमंबर 2016 को नोडवंदी हुई मोदी जी ने कहा कि नोडवंदी इसलिए किया जा रहा है आतंगवत खत्म होगा काला धन खत्म होगा और एक बात मोदी जी ने कही थी कि बड़े पैमाने पे जाली नोडवंदी है उसे खत्म करने के लिए हम नोडवंदी का काम कर रहे है जब नोडवंदी हो गई पुरे देश में जाली नोडवंदी चाहे पंजाब हो 2500 के जाली नोडवंदी पकड़े जाने लगे मद्धे परदेश में जाली नोडवंदी पकड़े जाने लगे तामिलनाडू में जाली नोडवंदी पकड़े जाने लगे लेकिन चापे मारी की जिसमें 14 करोड 56 लाख रुपे के जाली नोट पकड़े गए और उस मामले को रफा दफा करने के लिए देविंद्र जी ने उसमें मदद करने का काम किया 56 लाख रुपे 8 अक्तुबर 2017 साथियों जाली नोट का नेक्सस ISI पाकिस्तान दाउद वाया बंगला देश यह पूरी जाली नोट इस देश में खैलाई जाती है 8 अक्तुबर के चापे मारे में 14 करोड 56 लाख पकड़े गए मुंबई में एक ग्रिफ्तारी हुई पूना में एक जो ग्रिफ्तारी हुई इमरान आलम शेक पूना में ग्रिफ्तारी हुई दियाज शेक और एक नई मुंबई में भी उसमें ग्रिफ्तारी हुई थी लेकिन 14 करोड की 56 लाख की जपती को 8 लाख 80 हजार रुपे बताकर मामला दबाया गया पाकिस्तान की जाली नोट भारत में चले मामला दर्ज हो और उसमें कुछ दिनों में जमानत हो जाती है मामला एनाये को नहीं दिया जाता नोट कहां से आ रही थी उसके अंतिम जाच कभी आगे नहीं बढ़ती क्योंकि जो लोग ये सब जाली नोट का रैकेट चला रहे थे उन्हें कहीं न कहीं तातकालिन सरकार का संरक्षन था कहानी बनाई गई कि वो तो कॉंग्रेस का नेता है इस शहर में कभी भी वो कॉंग्रेस का नेता नहीं रहा खेल था कि पकड़ा जाए तो कॉंग्रेस पे बिल फाड़ दो और जो आलम शेक था इमरान आलम शेक यह माइनोर्टी कमिशन छे महने के बाद जिसको हाजी अरफाज शेक को चेर्मेन मनाया गया उसका यह चोटा भाई हाजी अरफाज शेक जिसे देवेंदर जी ने दल बदल कराके अल संख्यक आयोक महराज का चेर्मेन मनाया था उसका यह चोटा भाई है देवेंदर जी आप मुन्नायाद्म्दों को चेर्मेन बनाते हैं खुखायद गुंडे को पंगला देशियों को इस शहर के अंदर आबाद करता है उसको आप माइनोर्टी मौलाना आजाद फाइनांस कार्पोरेशन का चेर्मेन बनाते हैं और जो जाली नोट का रेकट चलाता है कहीं छोटे मोटे कोई काट शाप लेकि कॉंग्रेस का नेता बना देता है रहता है किसी और पार्टी में काम आपके लिए करता है और बाद में आप उसे महारास के अल्ब संख्यक आयोगपत का अध्यक्ष बनाते हो पूरी तरह से आपने राजनीती का क्रिमिनलाईजेशन किया हम आपसे पूछना चाते हैं कि रियाज भाटी कौन है 29 अक्तोबर को सहार एरपोर्ट पे जाली पासपोर्ट के साथ पकड़ा गया जिसके उपर दाओद इबराहीम सारे ग्याइंग के लोगों के साथ संबन्द के सारी खबरे अकबारों में थी पूरा शहर जानता था कि रियाज भाटी कौन है दबल पासपोर्ट के साथ कोई व्यक्ति पकड़ लिया जाया और दो दिन में छूड जाता है इसके पीछे क्या खेलता रियाज भाटी लगातार आपके साथ सभी कारेकरमों में क्यों नजर आता था रियाज भाटी भारती जनता पार्टी के कारेकरमों में क्यों नजर आता था आपके डिनर टेबल पे क्यों नजर आता था हम देश के परधान मंतरी पर आरोप नहीं लगाना चाहते लेकिन देश के परधान मंतरी के कारेकरम में अगर कोई जाता है तो उसके लिए पूरी तरह से स्कैनिंग किये बिना किसी भी वेक्ति को पास नहीं इशू होता परधान मंतरी शहर में आये और रियाज भाटी ने उनके साथ भी तस्वीरे की चबाई क्या ऐसा कारण था बिना इस कूटनी के रियाज भाटी परधान मंतरी तक पहुँच गया देवेंदर जी आप मुख्य मंतरी रहते हुए इस महाराष्ट में आपने सारे क्रिम्नल लोगों को सरकारी पदो पर बिठाया जाली नोट का नेकसेस आपने चलवाया आपने रियाज भाटी के जरिये पूरी उगाही का काम किया आपने थाना में कमिशनर बैठा के कम्प्लेंट पूरे महाराष्ट की करा के उगाही का दंदा करवाया और विदेश से खुखाये गुंडे फोन करके सेटल्मेंट पुलीस वाले करते थे और ये सारा खेल आपके आशिरवास से महाराष्ट में चल रहा था कि आज तो इतना बता रहा हूं आगे और बहुत सारी काली करतूते देवेंदर जी के हैं मैं लोगों के सामने रखने रहा हूँ लियाज भाटी उनके साथ क्यों भूमता है दो पासपोर्ट के साथ अगर कोई अंडर वर्ल्ड का आरूपी एरपोर्ट पे डिटेन हो जाए तो दो दिन में कैसे छूट जाता है परधार मंत्री के कारेकरम में वियाएपी के पास कैसे बन जाते हैं जाली नोट का नेक्सिस चलता है जमानत हो जाती है पैसे कहां से आये कहां से उसका क्यों ने इन्वेस्टिक्जन किया जाता क्या है अधर आजम की बीवी का बंगला देश का मामला पुलिस स्टेशन में दर्ज है के नहीं क्या मुन्ना यादो यह खुखायत गुंडा है के नहीं हम तो सवाल देवेंद्री जी से पूछना चाहते हैं इसका जवाब आप दें अगर यह जूट है तो बताएं कि नमाम मुन्ना यादों पे मुकद्वें हैं जाली नोट का मामला डियाराई का है जो एजनसिया केंद्र की काम करती है उनसे हम सवाल खड़ा कर रहे हैं कि इसको फिर से देखो जाली नोट का नेक्सस पाकिस्तान से कैसे लिंक है ये भी देखना पड़ेगा जब 14 करोड 56 लाग पकड़े गए जाली नोट का मामला था तो क्या ऐसा हो गया कि जमानत हो गई तुरंड क्या ऐसा था कि जांच आगे नहीं बढ़ी और जिसको पकड़ा था उसके भाई को आपने अलप संख्या कायो का अध्यक्ष क्यों बनाया और यह योगा योग है कि उस समय भी उस केस का जो इंचाज था वो भी समीर दावूद वानकेड़े ही था ते डियाराई मदे ही केस जाली होती यह मामला डियाराई में हुआ था और मैं आपको बता दूँ कि जो 14 साल से वानकेड़े साहा जो मुंबई में लगातार पोस्टिंग रहे उनकी पोस्टिंग जॉइन कमिशनर इंटिलिजन्स रेवनू की एक जुलाई 17 को हुई और उस समय उनके ही पास ये डिपार्टमेंट था ये छापे मारी या जो भी कारवाई हुई थी डियाराई नहीं की थी और केस को हलका करने के लिए यही अधिकारी के जरिये देवेंद्र जी ने सारी मदद की थी हाजी अर्फात के भाई का मामला रफादफा करवाया था ये कोईंसिडन हो सकता है लेकिन एक ही अधिकारी जिसके उपर गंभीर मामले चल रहे हैं जो एसाइटी जांच कर रही है विजिलेंस की जांच हो रही है और उससे ध्यान बटकाने का खेल कहीं तो नहीं ये भी सवाल खड़े होता है जो मैं पूछना चाहता हूं कि किसी भी प्रधान मंत्री के कारेक्रम में पहुँचने के लिए पूरी तरह से स्टेट की इंट्रिजन्स एजेंसिया केंद्र की इंट्रिजन्स एजेंसिया उस वेक्ती का पूरा स्कूटनी करती है अगर जिसके उपर लगातार दावुद इबराहिम के संपर के मामले रहे हो और वो सीधे प्रधान मंत्री तक रयाज भाति आज फरार है थाना में जितनी उगाई हो रही थी उसका भी वो कही ना कही एक ऊगाई के कारेकरम का हिस्सा था बहुत सारे मुकदमे खुले है जिसमें रयाज भाटी आज फरार है हमारे साथ कोई फोटो नहीं आरती जनता पार्टी के नेताओं के साथ फोटो है त्याचा बाप्तित का इतापास सुरू है त्याचे वर मी भास करू इछित नहीं अगर इस तरह से चीजे करूंगा तो लोग कहेंगे कि ना मलीक लोगों को पसा रहा है पता रहें देखते हैं कितनी इमानदरी से चीजें फिर सुरू होती है रियाज भाटी को लेकिए देखते हैं क्या सफाई आती है सवाल यह है कि दो पासपोर्ट के साथ अगर कोई एरपोर्ट पे क्रिमिनल पकड़ लिया जाए तो दो दिन में कैसे सुट जाता है सवाल ये है कि परधान मंत्री के कारे करम में कैसे एकसेस मिल जाती है तस्वीरे किसी के शादी में किसने उतार ली में ये नहीं कहतना चाहता किसी नेता के साथ उसकी तस्वीरे ये आरोप मेरा नहीं मेरा आरोप है कि दो पासपोर्ट जाली पासपोर्ट के साथ मुंबई एरपोर्ट पे पकड़ा गया एक खुकायद गुंडा दो दिन में जमानत हो गई एक खुकायद गुंडा जिसके उपर लगातार आरोप थे परधान मंत्री के कारिकरम के भीतर जो वी आईपी का पूरा अरेंजमेंट था उसमें कैसे पहुँचा फूरी तरह से देमेंदरी जी का संद्रक्षन उसको था में फोटो चा बाप्तित आरोप लावत नहीं बोगस पासफोर्ट चा जो केस है दोन दिवसर्ट कसा त्याला सोडने ताला पंत्रप्रधान यांचा सोबद इसकुटनी केले शिवाए कुनाला जाने ची परवनगी नस्ते ये त्यानला एक्सेस देनेंगे कौन होता है माजे प्रस्ट है सर्वाजनिक जीवनत लोकां चे वर फोटो लोका खाडता है मुनना यादो है साज के समीती वर अद्धिक्ष होते के नहीं हाजी अरफात माइनियोटी कमिशन चा चेर्मेन होता के नहीं हाजम हैजर है मौला ना आजात फाइनेंस कारपोरेशन चे चेर्मेन होते के नहीं एका पदावर निम्नुक करत अस्ताना पुलिशन करणून रिपोर्ट मांगावनत येते के नहीं हे शग्रा अस्ताना त्यानला संरक्षन देने साथी इनाम देने साथी या तीघनला बोर्ड अनी कमिशन चा चेर्मेन करनेत आला होता श्या पुलिश्य द्रॉक्स ये मांगा हुआ है मला माइत नहीं प्यानला नंतर पक्षांतर करऊन अल्ष संख्यक आयोक्सा अध्विक्स करनेत आला बंजे लोग का यांचा साथी कामकरत होती है या चा तुम निश्यत होते है प्रतीत होता है कि वसूली ड्रॉक्स मामला था क्योंकि इसमें बहुत सारे वाट्सप चैट जो सामने आये और लोगों के केपी गोसावी और प्रमाकर सैल के इसमें चैट में बस नजर आ रहा है कि पहले से टार्गेट दिये गए थे कुछ चेहरे पहले से दिये गए थे और उनको पहले से विशाना साधना था तो क्या यह वसूली ड्रॉक्रेड इसे कहेंगे कि तेरा लोगों को चिन्नीत किया गया जो एक तीन तारीक की रात में जो डी जी प्रधान साहब है उन्होंने मीडिया के सामने कहा कि बारत के इतिहास में पहली बार मिट सी ऑपरेशन हम लोगों नहीं किया एक क्रूस पे छापे मारी हुई पंदरा दिन से हम तैयारी कर रहे थे और इस तरह की बाते कही गई सारे देश में उसको लेके ख़बरे चलने लेगी लेकिन हमने पहले छे तारीक को सवाल केपी गोसावी और मनीश भानुसाली पे उठाए थे हमने पहले कहा था कि उगाही का मामला है वाट्शब चैट के जरिये जो प्रभाकर कहे रहा है कि कुछ लोगों के प्री डिसाइड़ फोटो बाटे गए थे उन्हीं को पकड़ना था ये सारा उनके कनवरजेशन में है अगर रेड शिप पे डाली गई तो कुरूज को बिना पर्मिशन सेल करने की पर्मिशन क्यूं दी गई उस कुरूज में पूरी तरह से तलासी क्यूं नहीं लेगी गई क्यों टर्मिनस से ही लोगों को डिटेन कर लिया गया क्यों आरियन खान को किसके कहने पे वहां तक लाया गया आरियन खान के घर वालों से 25 करोड की मांग क्यूं की गई डिसकाउंटेड रेड 18 करोड में डील क्यूं हुई पचास लाग रुपे उठाए क्यूं गए यह सारे सवाल है दोनों SIT के सामने सारे बयान है CCTV फुटेज है पॉल CDR होगा इलेक्ट्रोनिक एविडेंस भी उसमें है लेकिन कहीं न कहीं लोगों को डराये जा रहा है कि आपने पैसा दिया आप भी मुकदमे बाजी में फस जाओगे मैं आज फिर कहता हूँ कि रैंसम मांगने वाला गुनेगार होता है अपने बच्चों को बचाने के लिए फिरोती देने वाला कभी भी गुनेगार नहीं मैं उनको फिर कहता हूँ कि डरो मत आप विक्टिम है आप गुनेगार नहीं डराने से आप डरेंगे तो इस शहर में इसी तरह का वही का काम चलते रहेगा सबीर भांखिडे के अग्स्टों एलिगेशन वो नचीब की विजिलन स्टीम इंवेस्टिगेट कर रहे हैं यूश्यों पीपल गो फार अजन्सी विजिस जो कि मेन अजन्सी का पार्ट लेहूं हूँ अगमी इंसीब कही ऑप्सर है और एंसीब ही इंकी खिलाब इंपाइल कर रहे है मैं फिर बोल रहा हूं कि 26 मामलोग को हमने पत्र लिखा है कि यह जाली मामले है एंसी भी एक और्गनाइजेशन है उनके भीतर भी जांच करने का उनका अधिकार है काम है लेकिन अगर इस शहर में किटनैप करके हुगाई का काम चल रहा हो लगातार मुंबई पुलीस को कंप्लेंट मिल रही है तो पेरलेली चार अधिकारियों की कमेटी उसकी जाच कर रही है और निश्य दुरुप से जो सच्चाई होगी वही लॉजिकल एंड तक जाएगा अधिकल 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 निश्य दुरुप से जब मैं कुछ कहता हूं तो मेरी भी जम्मिदारी बनती है कि मैं ग्रह विबाग को इसकी जानकरी दूँ निश्य दुरुप से मैं ग्रह विबाग को जानकरी दूँगा देविंदरी जी बोल रहे हैं कि आपको CBI पीछे लगेगी कुछ ट्वीटर में लिख रहे हैं कि आपका जेल इंतिजार कर रहा है अगर गुना किया होगा तो हम जेल जाएंगे लेकिन पावडर के पैसे से अगर अल्बम बनता है तो इसकी भी जांच होनी चाहिए चोर मचे शोर यांचा काड़ा संपत्ति काड़ा चे जर्वेड आली तेपन आज ने उद्या काड़ू वरली मदे दोन-दून छे कोटी रुपेचे फ्लैट कुना चे नावन नी हाय मैं देखिया ऐसा है मैं महिलाओं के बारे में कुछ बोलना नहीं चाहता मैं अपना काम करती हैं मुझ पे कितनी भी उंगली उठाएं मैं किसी महिला को जवाब देना नहीं चाहता मेरे दामात का क्या मामला है काला पैसे का मुझ पे आरोब लगा रही है काला पैसे का बियनामी संपत्ती की ही बात है तो किस लोग आदमी के नाम पे 200 करोड का फ्लैट है बीकिसी में कौन फ्लैट लेकर किसके नाम पे रह रहा है काला धन बियनामी संपत्ती का ही अगर शौक है ठीक है शुरू करिए हम तो पूरी तरह से तयार हैं कि आपका EDCBI NIA जो भी मेरी जांच करानी कराई है लेकिन जो कागज मैं दूंगा उसकी भी जांच होगी यह भी मुझे वह आश्वाशन दें देखे वो सरकार मैं आज सरकार की तरफ से परवक्ता के नाते नहीं बोल रहा हूं मेरी लड़ाई ना इंसाफी लोगों को बे गुनाहों को जेल में डालना उगाही का मामला इसको लेखे सरकारी बात आगे करेंगे धन्यवाद अगर सारी चीजे मैं कहूंगा तो यह इस्टब्लिस करने की कोशिज करेंगे कि मंतरी बोल रहा था और यह प्रोजुडिस होके हम लोगों को फसाय जा रहा है तो कुछ चीजें अगर पुलीस विभाग में जांच के दायरे में है तो मुझे लगता उससे ज्यादा बोलना थीक नहीं तो साथ वर्ष होता प्रबॉशन प्रेट नहीं साथ वर्ष होता ठीक है नंटा चे खिलाब मेरे खिलाब मुकदमों की बाड़ आ गई है अलग अलग फोरम पे जाके मेरे खिलाब कोई शिकायद कर रहे हैं ठीक हर वेक्ति को इस देश में शिकायद करने का अधिकार है कोई कहता है कि नमम मलिक पे अट्रोसिटी लगा दो मैंने कोई ऐसे बात अपत्ति जनक नहीं की कि किसी की जाती को लेके अपत्ति जनक मैंने बात की हो फर्जी सर्टिफिकेट फर्जी वाड़े का सवाल हमने उठाया हमने जो बाते की उसको लेके बहुत सारी जांच आगे बढ़ रही है लोग मुझे बोलने पे रोक लगे इस तरह से हाई कोट में पियाईल भी फाइल सिर्थ कुछ परिबार के लोग गए इंटरिम रिलीफ मांगी कि इने बोलने पे रोक लगाया जया उसका जवाब दाखिल करने के लिए महां हाई कोट में हमने अपना हल्प नामा दायर कर दिया है आज शायद उसके सुनवाई होगी कोई क्रिमिनल प्रोसीजर चला रहा है यह नियाएदीन लड़ाई है निश्चित रूप्स आम लडेंगे अजी बाद वैक्तिक पातड़ी वर जात नाहीं मी सुर्वती पासुन बोलतो रविवारी पन बोल्ला होता है कि लड़ाई अन्याई चे विरोधत लड़त लड़त अस्ताना जे लोका निश्पाप लोका गुंता होता है जी लोका घंडनी वसूल करता है त्यांचे पाठ रखन करू ने मी माक्चा रविवारी है आवान केला होता तरी त्यानला वाचाओने साथी लोका समोर ये तस्तिल कमंग मला बोलेवा लगता है कुछ बहुत सारे बम है लड़ाई कैसे आगे जाती देखेंगे कुछ विधान सावब में भी फोड़ेंगे धन्यवाद सामा जीक राजनेतिक और सामा ने समाचारों के लिए देखते रहे एजे टीवी न्यूस लाइव